युवा समाज की रीढ़ की हड्डी है, युवा देश की रीढ़ की हड्डी है, और युवाओं के ऊपर पूरे समाज का वजन रहता है, ये बात तय है। लेकिन लेकिन आज ये जो दाढ़ी की जो ये रस्म है, ये आज युवा के अंदर ये बिल्कुल गलत है। इससे पूरे समाज की तरफ से जिस समय में आज शादी के लिए जब कोई बींद राजा आता है तो उसको दाढ़ी करके और कंप्लीट बिल्कुल चेहरा एकदम खिलता हुआ होना चाहिए। आज बच्चे वैसे ही चल जाते हैं, हर जैसी ड्रेस पहन के और शादी करने के लिए चला जाता है। ये क्या कोई, ये कोई ढंग है क्या? जय बोलना गुरु जम्बेश्वर भगवान की जय, बोलो विष्णु भगवान की जय, बोलो बिलोजी महाराज की जय, बोलो मुकाम तालाब की जय, बोलो ऋषि मुनियों की जय, बोलो रणधीर जी बाबल की
जय।
जय, बोलो तीन सौ तिरसठ शहीदों की
जय।
मां अमृता देवी की
जय।
धर्म की धर्म की अधर्म का अधर्म का प्राणियों में प्राणियों में विश्व का जय बोलो भारत माता की
जय। जय। नाश हो। नाश हो। सद्भावना हो। सद्भावना हो। जय।
धन्यवाद। मैं सबसे पहले वंदन करता हूँ गुरु चरणों में प्रणाम सभी संतों को, और यहाँ पधारे हुए पूरे मरुधर, पूरे मारवाड़, पूरे भारत के जो कहते थे पहले एक मारवाड़ी के अंदर मरुधर राम मेरुत, यानी बहुत बड़े पहाड़ जैसे जैसे महापुरुष जो यहाँ आज इस तपोभूमि पर विराजमान है, उन सबको मैं निवण प्रणाम करता हूँ।
जम्बेश्वर भगवान।
बात हमारे गुरुजी राजेंद्रानंद जी, आज यहाँ छठा दिन है जो यहाँ कथा चल रही है, और ये बहुत बड़ी ऐतिहासिक कथा है। कथाएं बहुत हुई है। आज समाज में 500 साढ़े पाँच सौ साल से धर्म का प्रचार प्रसार हुआ है, होता जा रहा है, चलता रहा रहता है। ये समय का चक्कर है, वो हमेशा परिवर्तनशील है और चलता है।
तो ये जो कथा है ये बहुत ऐतिहासिक कथा है। ये कथा कोई ऐसे वैसे नहीं है कि भाई आए और सुने और चले गए और आगे वैसे नहीं। इस कथा से बिश्नोई समाज की दशा और दिशा बदलनी चाहिए। ये आज से ये हर आदमी यहां से नियम लेके जाए। यहां आए हैं और गुरुजी ने जो 120 शब्द वाणी है गुरु जम्भेश्वर भगवान की बताई हुई वाणी, उस वाणी के आधार पर इन्होंने एक एक चीज बड़ी मार्मिक हर प्रकार से जो बिश्नोई समाज को और बिश्नोई के घर में क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए, इनके बारे में इन्होंने बहुत सूक्ष्मता से, बड़ाई से लेके सूक्ष्म तक की इन्होंने बात बताई और उस बात को अपने अंदर, आपके अंदर उतारना है। ऐसे नहीं कि यहाँ आए और यहाँ मिलके मेले में आए और चले, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये एक बहुत बड़ी आन बान और शान और मर्यादा की धरती है। इस धरती से आपको कुछ लेके जाना। और गुरु महाराज का जो यहाँ पर जो हमारे महापुरुष जितने भी बिश्नोई समाज में बड़े बड़े संत हुए, बड़े बड़े महात्मा हुए और जिन्होंने समय समय पर बहुत कुछ हमें दिशाएं दी और उन्होंने इस मामले दिशा से आज जो हमारी ये पहचान है वो इन संतों की और महापुरुषों की मेहरबानी है। और नहीं तो कभी का अपन मामला तो भटका, अभी भटक रहा या भटक जाता। बिल्कुल गुरु जम्भेश्वर भगवान जिस समय अंतर्ध्यान हुए थे, उनसे पहले पूरे भारत के अंदर भ्रमण करके, पूरे भारत का भ्रमण करते हुए मेड़ते से होते हुए रामड़ावास के अंदर, इस जोधपुर जिले के अंदर रामड़ावास की धरती में आए थे। और रामड़ावास की धरती में, धरती पर पूरे भारत के, इतने भारत में उस समय बिश्नोई नहीं थे, बिश्नोई बिल्कुल कम थे। हर गांव में कोई एक दो चार घर मुश्किल से थे। और चौसठ गांवों के अंदर इस जोधपुर जिले के अंदर बिश्नोई हुए थे। गुरु जम्भेश्वर भगवान को, उनकी वाणी को और उनके नियमों को पालने वाले चौसठ गांवों के अंदर। और चौसठ गांवों के अंदर होने के बाद में वो पूरे चौसठ गांवों के जो बिश्नोई अनुयायी गुरु जम्भेश्वर भगवान के हुए थे, वो रामड़ावास के अंदर गुरु महाराज का आज हम खेजड़ली के अंदर हमारे संत श्री शिरोमणि और हमारे महात्मा महापुरुष राजेंद्रानंद जी का दर्शन करने के लिए यहाँ हाजिर हो रहे हैं। उसी हिसाब से भगवान विष्णु के अवतारी गुरु जम्भेश्वर भगवान का दर्शन करने के लिए रामड़ावास की धरती के ऊपर चौसठ गांव इकट्ठे हुए थे।
और पूरे भारत से, पूरे भारत से, चाहे हरियाणा, पंजाब, यूपी, एमपी, कोई भारत का हर कोना, उस कोने से उनके साथ में चार हज़ार आदमियों की जमात उन भगवान के, गुरु जम्भेश्वर भगवान के साथ में थी। और उस समय उनके सबके बीच में गुरु महाराज ने ये उनतीस नियमों का प्रचार प्रसार और यहाँ धर्म की जो नींव की नींव और गढ़ दी थी, वो रामड़ावास की धरती के ऊपर दी थी। और वो रामड़ावास की धरती के ऊपर देके सबसे सहमति लेके और बडेर की उपाधि रामड़ावास को दी थी कि आप सब सहयोग करोगे पूरे भारत के विश्नोई, जो भी कहीं पर भी कोई धर्म की मर्यादा के विरुद्ध किसी प्रकार का कोई गड़बड़ होगी तो रामड़ावास करे सो सही है। मेरे पास किताब पड़ी है आज बराबर 300 साल की, मैं इसके अंदर बिल्कुल पूरे भारत के अंदर अष्टधाम है, सोलह सातरी है, चौबीस भंडारे हैं, पूरे भारत के अंदर विश्नोई समाज की हर जगह जो भी गुरु महाराज ने मर्यादाएँ दी वो मर्यादाएँ आज कायम है, लेकिन कुछ कम है। ये गड़बड़ अपने अंदर है, गड़बड़ राम कहाँ है वो आप अपने अंदर है। अभी हमारे महात्मा जी ने हर बात से आज छह दिन के अंदर ये बात बताई। मैं आपको थोड़ी पहले मतलब कोई वो जो हाँ बिल्कुल मर्यादा की बात, बिल्कुल आज पाँच मिनट अगर देरी भी हुआ तो थोड़ी चले। कल परसों अपने जो भाई युवा सम्मेलन था, बहुत अच्छा। आज युवाओं का, युवा समाज की रीढ़ की हड्डी है, युवा देश की रीढ़ की हड्डी है, और युवाओं के ऊपर पूरे समाज का वजन रहता है, ये बात तय है। लेकिन उनके साथ साथ हर प्रकार की मर्यादाएँ उनके अंदर होनी चाहिए। अगर उनमें मर्यादाएँ नहीं है तो युवा बिल्कुल भटका हुआ। आज मैं एक छोटा सा साहब, माफ करना, कोई किसी को लगेगा या नहीं लगेगा अच्छा, जैसे ये ये लड़का खड़ा है, मेरा ही संबंधी होगा, कहीं से कहीं से मेरा भी कोई है, लेकिन आज ये जो दाढ़ी की जो ये रस्म है, ये आज युवा के अंदर ये बिल्कुल गलत है। इससे पूरे समाज की तरफ से जिस समय में आज शादी के लिए जब कोई बींद राजा आता है तो उसको दाढ़ी करके और कंप्लीट बिल्कुल चेहरा एकदम खिलता हुआ होना चाहिए। आज बच्चे वैसे ही चल जाते हैं, हर जैसी ड्रेस पहन के और शादी करने के लिए चला जाता है। ये क्या कोई, ये कोई ढंग है क्या? ये अच्छी बात है क्या? ये आप सोचो खुद, अपने बच्चों को अच्छे संस्कार दो। कल हमारे यहाँ महिलाएँ, महिला सम्मेलन था, हमारी प्यारी बेटियाँ, मावें, बहनें बोली उनको मैं मेरी तरफ से क्या धन्यवाद, बार बार धन्यवाद देता हूँ। उन्होंने बड़े अच्छे ढंग से एक एक चीज, महिलाएं यहाँ बैठी, आप एक बहुत बड़ी शक्ति हो। आप जो हीरा पैदा करती हो वो इस समाज का और इस धरती माता का, भारतवर्ष का यह कर्णधार होता है और उसको ये सारी चीजें आपके हाथ में होती है। आप अगर कोई पति भटका हुआ है उसे सीधा रास्ते लाने के लिए आपकी जिम्मेवारी है, आप ला सकती हो। और आप ही अपने बच्चे को एक होनहार, एक भाई ने यहां बोला था, मैं मेरे बाल बच्चों को फोन बिल्कुल नजदीक नहीं आने। धन्यवाद है उस माता को। आज मैं सबको कहता हूं, मैं इस मंच के माध्यम से और संतों के और इनके अब पूरे परमिशन से समाज बैठा है, आप फोन अपने बच्चों को मत दिखाओ। फोन एक बहुत बड़ी बीमारी है और इस फोन से हर मर्यादाएं बिल्कुल तार तार हो रही है। इस मर्यादा को आप कायम रखो। ये अगर आप कायम नहीं रहो तो ये बात ठीक नहीं है। और ये गुरुजी ने जो भी चीज बात बताई, इन बातों को नशे से देखो, आप अपने पहनावे से देखो, हर चीज गुरुजी ने जो चीज बताई है, इस बात को आपको मर्यादा में रखने के लिए आप पूरे कायम होके यहां से कुछ संकल्प लेके जाना है। यही मेरा आपसे निवेदन है। जय हिंद, जय भारत, जय बोलो जम्भेश्वर भगवान की।